Ministry of earth sciences ने एक नया Heat Wave प्रोजेक्शन जारी किया है। अप्रैल और जून महीने में इस बार देश के अलग-अलग हिस्सों में Heat Wave को लेकर किस तरह की सिनेरियो बनने वाली है, इन सब पर एक डिटेल्ड रिपोर्ट जारी किया है। मेरे साथ मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज के इंचार्ज कैबिनेट मंत्री Kiren Rijiju हैं। पहला सवाल ये है कि आपने कहा कि कई राज्य हैं जहां पर Heat Wave की आशंका है, मैक्सिमम टेम्परेचर एबव नॉर्मल रहने की आशंका है। कौन-कौन से राज्य हैं जहां पर लोगों को सतर्क रहना होगा?
जैसे अभी जो प्रोजेक्शंस दिखाया गया है कि भारत के बहुत बड़ा इलाका में इस बार Heat Wave का संभावना दिख रहा है और वैसे ही होगा क्योंकि हमारा पास टेक्नोलॉजी है, तो उसके माध्यम से जो प्रेडिक्शंस है लगभग सटीक रहता है।
हम्म। हम्म।
और अभी जो आज अप्रैल एक तारीख है तो हमने मई का भी जारी किया है, तो उस हिसाब से मध्य भारत में और पूर्वी भारत में, पूर्वोत्तर भारत को छोड़ के, क्योंकि पूर्वोत्तर भारत में बारिश होगा इस समय तो फिर वहाँ Heat Wave नहीं होगा, तो फिर लेकिन सदर्न पश्चिम बंगाल, फिर उड़ीसा, फिर आंध्र प्रदेश, वो होते हुए मध्य भारत से लेकर के महाराष्ट्र तक, फिर कर्नाटका में भी दिखाया गया है, फिर मध्य प्रदेश, तो ये सारा Heat Wave का चपेट में आने का प्रोजेक्शन दिख रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए सब सावधानी बरतना चाहिए।
हम्म।
साथ साथ इलेक्शन कमीशन के माध्यम से भी कहा गया है कि चुनाव का समय है तो बहुत भीड़ इकट्ठा होगा, फिर लोगों का आना जाना, ध्यान ज़्यादा रखना ज़रूरी है क्योंकि सब एक्सपोज होगा, तो पब्लिक को भी और ऑफिशियल जो लोग इलेक्शन ड्यूटी में है, हमारे लार्ज स्केल जो फोर्सेस का डिप्लॉयमेंट होगा, बहुत सारा चीज़ें हैं जो इलेक्शन के दौरान लोगों को एक्सपोज होने का संभावना रहती है।
हम्म। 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 हम्म।
इसलिए चुनाव भी है, अच्छी तरह से चुनाव हो जाए, लेकिन लोगों को Heat Wave की वजह से और बाकी जो बहुत एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस जो हमको दिखता है उसके वजह से नुकसान कम से कम हो, इसका ध्यान सबको रखना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और स्टेक होल्डर्स को भी हम लोगों ने मीटिंग करके पहले ही Heat Wave का तैयारी भी कर चुके हैं।
जी, इलेक्शन कमीशन लगातार ये कोशिश करता रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग चुनावी प्रक्रिया में भाग लें। अब ये आपने कहा एक्सट्रीम वेदर कंडीशन अधिकतर हिस्सों में देश में रहेगा, एक बड़ी चुनौती होगी। आम लोग ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पहुँचें वोटिंग बूथ तक। आपको लगता है कि हर एक वोटिंग बूथ पर भी चुनाव आयोग को तैयारी करनी होगी जिससे कि लोग आश्वस्त रहें कि अगर हम वोट करने जा रहे हैं तो वहाँ पीने की पानी की सुविधा होगी, शेड्स होंगे जहाँ पे मैं खड़ा होकर लंबी देर तक इंतज़ार कर सकता हूँ।
हाँ, ये सारा व्यवस्था तो हर प्रकार का होते हैं, जैसे परिस्थिति है और जगह का अनुसार।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि जिस तरीके से तैयारी किया गया है, हमारे मौसम विभाग के जो प्रोजेक्शंस है, तो साथ में एनडीएमए का और जितने स्टेक होल्डर्स है भारत सरकार में, जैसे पावर मिनिस्ट्री है, एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री है, जल शक्ति मंत्रालय है, कई जो हमारे मंत्रालय हेल्थ वेलफेयर वगैरह सारा मिल करके एक व्यापक तैयारी तो कर चुके हैं और ग्राउंड लेवल में राज्य सरकार के साथ में भी और जितने जो स्टेक होल्डर्स हैं कम्युनिटी लेवल में और एनजीओ के माध्यम से भी सबके साथ में तालमेल करके काम कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल से Heat Wave और बाकी जो चुनौतियां हैं उसको सामना करने में हम सक्षम होंगे।
एक आखिरी सवाल, Heat Wave एक्शन प्लान 23 राज्य जो सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाले हैं उन्होंने तैयार कर लिया है, उसकी कंप्लायंस को कैसे सुनिश्चित किया जा रहा है कि आप यहाँ से जो एडवाइजरीज डायरेक्शंस दे रहे हैं वो राज्य स्तर पर, जैसे आपने भी कहा उनको इन्वॉल्व करना ज़रूरी है, वो लागू हो रहा है ज़मीन?
बिल्कुल हो रहा है। पिछले अप्रैल फरवरी के महीने में मेरे अध्यक्षता में जो हीट वेव्स को लेकर के सारे स्टेक होल्डर्स के साथ में मीटिंग हुए, उसके हिसाब से मुझे तो लगा कि सब अच्छी तरह से तैयारी की हुई है और जैसे मौसम का प्रकोप होगा उसके अनुसार हम लोग हैंडल करने में भी सक्षम होगा।
जी, हमसे बात करने के लिए बहुत शुक्रिया। दिल्ली में जेवियर के साथ हिमांशु शेखर, NDTV India.